पेपा और जॉज दादी और दादा पिक के घर लंच पर आए हैं दादी पिक, दादी एग हलो मेरे प्यारी बच्चों, खाने के लिए बगीजे से कुछ सबजिया लाना चाहोगे जी दादी दादा पिक, दादी दी हलो पेपा, जॉर्ज, ये है दादा पिक का सबजियों का बगीचा, ये सारी सबजिया उन्होंने खोद उगाई हैं ये क्या है? दाइनोसौर एक डाइनोसौर चलो बच्चों खाने के लिए कुछ सबजिया चुनते हैं पेपा, तुम्हे टमाटर पसंद है? जी दादा पेग जॉर्ज, क्या तुम्हे टमाटर पसंद है? नँ जॉर्ज को टमाटर पसंद नहीं है तुम्हे सलाद के पत्ते पसंद है? जी दादा पेग नँ जोर्ज को सलाट के पत्ते भी पसंद नहीं मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जोर्ज को पसंद हो क्या तुम्हें खीरा पसंद है? यक जोर्ज को खीरा पसंद नहीं और सलाट के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं तो जॉर्ज, तुम्हें कौन सी सब्जी पसंद है? चोकलेट केक. भुट्टु जॉर्ज, चोकलेट केक कोई सब्जी थोड़ी है. सब्जियों का जब अच्छा सलाद बन जाए, तब शायद जॉर्ज को वो पसंद आएंगी. वाँ, बढ़िया टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा. पहले इन्हें अच्छे से दोना होगा. पैपा और जॉर्ज, दादी पिग की सब्जिया धने में मदब कर रही है. अब दोना बहुत हुआ. दादी पिग ने टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे का सलाद बनाया. दादा पिग, सब को लंच पे बुलाईए. लंच! दादी पिग ने खाने में पिज़ा बनाया है. और ये रहा सलाद. दादा की टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा के साथ. खाना शुरू करो. जॉज ने अपना पिज़ा खाया. पर जॉज को टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पसंद नहीं. ओ, जॉज, क्या तुम्हें सलाद पसंद नहीं? नहीं. जॉज, इस ताजे टमाटर का एक टुकड़ा खा कर तो देखो. या. जॉज, ये खीरा है. दादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है. या. सलाद पत्ते का एक टुकड़ा खालो, बहुत ही स्वादिष्ट है. ओहो, रो नहीं, जॉर्ज. देखो, मैं क्या बनाता हूँ? अब ये बन गया है डाइनसौर. डाइनसौर. जॉर्ज को डाइनसौर बहुत पसंद है. जॉर्ज, टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा खा रहा है. शाबाश, जॉर्ज. ठोड़ा और लोगे, जॉर्ज. बर गया. जॉर्ज, क्या तुम और टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा नहीं खा सकते? जॉर्ज का पेट बर गया है. जॉर्ज, क्या तुम्हारा पेट इतना बर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते? जॉर्ज और कुछ भी नहीं खा सकता ओ तो तुम ये चॉकलेट केक बिल्कुर नहीं खाना जाते चॉकलेट केक वावाव लगता है जॉर्ज को दोबारा भूक लग गई बेस्ट फ्रेंड पैपा अपनी सबसे अच्छी सहेली सूजी शीप का इनतजार कर रही है हेलो सूजी हेलो पैपा पैपा के साद खेलने के लिए आई है हाहा पैपा को शूजी पसंद है सूजी को पैपा पसंद है, वो पक्की सहेलिया है पैपा, क्यों ने तुम और सूजी बेड्रूम में जाकर खेलो ठीक है मॉमी जोज भी खेलना चाहता है पैपा और सूजी को पैपा के बेड्रूम में खेलना अच्छा रखता है और जोज को भी नहीं जोज, ये खेल सिर्फ बड़ी लड़कियों के लिए है जाओ और अपने खेलोनों से खेलो पैपा और सूजी एक दूसरे के साथ खेलना चाहते हैं मैं एक बहुत चोटी सी परियो की राजकुमारी हूँ मैं अपनी जादू की छड़ी घुमाने वाली हूँ और तुमे एक मिन्दक बना दूँगी जोज को अपने आप खेलना अच्छा नहीं लगता जोज भी खेलना चाहता है नहीं जोज, मैं सूजी के साथ खेल रही हूँ तुम कहीं और जाकर खेलो जोज पैपा के साथ खेलना चाहता है वो अकेला महसूस कर रहा है जोज, मुझे मदद चाहिए मैं चॉकले चिप कुकीज बना रही हूँ जरा बोल में से चक कर बताओ जोज को कुकीज बनाने में ममी की मदद करना अच्छा लगता है लेकिन उसे पैपा के साथ खेलना ज्यादा अच्छा लगता है मैं एक नर्स बनना चाहती हूँ मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ लेकिन हमारा मरीज कॉन बनेगा जोज पैपा और सुजी को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जोज को भी पैपा जोज की धड़कन सुनती है जोज अब एक लंबी सांस अंदर लो और फिर खासो मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा धीला है मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ सुजी जोज का टेंपरेचर चेक करती है तुम्हें बहुत जादा बुखार है मेरे ख्याल से तुम्हें तीन साल तक आराम करना होगा डैडी बिग जोज को देखने आये ओ नहीं क्या हुआ है जोज को चिंता मत कीजिए यह सिर्फ खेल है जोज हमारा मरीज बना है ओ समझा क्या हम मरीज से मिल सकते हैं सिर्फ थोड़ी देर के लिए वरना वो ठक सकता है कुकीज हाँ यह जोज के लिए है यह उसकी दवाई है ताके ठीक हो जाए माफ करना डॉक्टर मेरी मदद कर सकती हो मेरा पेट दुख रहा है इसमें गुदगुदी होती है मैं इसके गुर्गुर सुन सकती हूँ मुझे लगता आपको भूक लगी है मुझे लगता है अच्छा होने के लिए मुझे बहुत सी को किस खानी चाहिए और मुझे भी और मुझे भी और मुझे भी पिक्निक यह एक बड़ा प्यारा सा सुहाना दिन है पैपा और उसका परिवार पिक्निक के लिए जा रहे हैं डाड़े पिक्निक की टोक्री ला रहे हैं पिक्निक ब्लैंकेट, ब्रेड, चीज, टमाटर और लेमोनेट हम कुछ भूल तो नहीं रहे हैं ना ममी का स्ट्रॉबेरी केक मैं सिर्फ मजाग कर रहा था ममी का घर का बनाया स्ट्रॉबेरी केक क्या है सब तयार तयार तो फिर चलो यह हमारी पिक्निक के लिए बहुत सही जगह है बहर अच्छा लगता है हमें थोड़ा दोड़ना चाहिए और थोड़ी कस्रत करनी चाहिए मैं तो खाना चाहती हूं और सोना चाहती हूं और दोड़ना तो बिल्कुल नहीं चाहती मुझे लगता रारी को थोड़ा दोड़ना चाहिए उनका पेट बहुत बड़ा है पर मेरा पेट बड़ा नहीं है लेकिन मैं बाद में थोड़ी कस्रत करूँगा चाहे कोई और करे ना करे चलू खाते हैं अच्छा आइडिया है ममी पेग मुझे बहुत भूख लगी है स्वादिश्ट है मुझे बहुत नीद आ रही है देखो वहां ताला में बत्तक है मामी क्या हम बत्तकों को खिला सकते हैं हाँ तुम उन्हीं ब्रेट खिला सकती हो पैपा और जोज फो बत्तकों को खिलाना अच्छा लग रहा है मामी मुझे लगता है उन्हें थोड़ा और चाहिए पैपा वो आखरी ब्रेड थी और उन्होंने काफी खा लिया है मुझे माफ कीजिए हमारे पास और ब्रेड नहीं है बतकों को और खाना चाहिए लगता है डाड़ी पिग ने कुछ ज्यादा ही कसरत कर ली है अब तुम यहां क्यों आई पैपा ने तुम्हें बताया ना यहां और ब्रेड नहीं है ममी हमारे पास स्ट्रोबेरी केक है ठीक है अगर केक बच किया तो तुम उन्हीं खिला सकती हो ममी पिग का घंका बनाया स्ट्रोब्री केक सबको पसंद आया इक मक्ही मुझे मक्हियों से चड़ है शू चड़ने की क्या बात है ममी पिग यह सिर्फ एक मक्ही ही तो है चलो जाओ मक्खी बिल्कुल हिलना मत ममी पिक यह उड़ जाएगी देखा तुमने तुम्हें कहा था बस हिलना मत अरे चली जाओ पचाओ वह इसे भगाओ भगाओ इसे उम्मीदें मक्खी डारी को काटेगी नहीं दूर हटो छोटी सी मक्खी नहीं डारी मक्खी से बहुत इसके पहले के मक्खी वापस आजाए हमें केक खा लेना चाहिए नहीं हम बत्तकों के लिए बचाना तो भोले गए मेरे ख्याल से वह चली गई है आपनी कहा तो था कि आप दौड़ेंगे और कसरत करेंगे डाडी पिक लेकिन यकीन नहीं होता कि ऐसा किया अच्छा हुआ मैंने अपना स्ट्रॉबरी केक किसी तरह से बचा लिया रुकिए डैरी हम ने बचा हुआ कि एक बत्तकों को खिलाने का वादा किया है तुम्हारी किसमत बहुत अच्छी है चलो डारी को शुक्रिया कहो तुम्हारा स्वागत है घर जाने का समय हो गया बत्कों को गुडबाय कहो बाई बाई बत्क तुमसे फिर मिलेंगे ट्रेजर हंट दादा और दादी पिग पेपा और जॉर्ज के लिए ट्रेजर हंट बना रही है दादी पिग ट्रेजर का मैप बना रही है दादा पिग बगीची में ट्रेशर को छुपाने के लिए जगा खोद रहे हैं दादा पिग, आपका काम हो गया, पेपार जोज आती होंगे परिशान होने की ज़रूरत नहीं, दादी पिग पेपार उसका परिवार आ गया है जल्दी करो दादा पिग, वो आ गये काम खत्म कर दिया तादी पिग, हम आ गये, चाची ची हलो, मेरे प्यारे बच्चो दादा पिग, चाचा ची ओ, कैसे हो, मेरे प्यारे बच्चो पेपा, जोज, तुम्हारे लिए ट्रेशर हंट बनाया है बगीचे में ही कहीं छुपा हुआ है खजाना वाओ, खजाना, कहा है वो वो तो तुम्हे ढूनना होगा ये रहा खजाने तक जाने का नक्षा और जोज मेरा पाइरिट हाट पहन सकता है ओ, हलो, कैप्टन जोज ये मैप थोड़ा मुश्किल है टैरी, आप मदद कीजिए क्यों नहीं पेपा, मुझे मैप पड़ना आता है ये थोड़ा मुश्किल है डाटी पेग, आपने नक्षा उल्टा पकड़ा है अच्छा, मुझे भी ऐसे लगा था ये आसान है, लाल क्रॉस दिखाता है खजानक कहा है लेकिन कार्ड़न में वो दोसेप के पेड़ कहा है मुझे नहीं पता तुम्हें मदद चाहिए हाँ, प्लीज पहला क्लू बोटल में है लेकिन बोटल कहा है मुझे देख गई पेपा ने पहला क्लू ढून लिया है बोटल में मेसेज है देखिए ये रही बाटल शाबबाश पेपा देखते हैं मेसेज में क्या लिखा है वो ये तो एक पाइरेट का मेसेज है मामी क्या आप मेसेज पढ़ सकती है इस समुद्री डाको की राइटिंग बहुत ही खराब है नहीं नहीं पाइरेट की लिखावट बहुत अच्छी है नहीं मैं तो कुछ भी नहीं पढ़ पा रही हूँ पाइरेट ने लिखा है निशानों का पीछा करो निशान का पीछा करो जोर्ज को दूसरा क्लू मिला है कुछ एरोज के निशान जो लकडियों से बने देखो वो उस तरब जा रहे हैं पेपा और जॉर्ज एरोज का पीछा कर रहे हैं देखो जॉर्ज एक चाबी पेपा को अगला क्लू मिला है एक चाबी बहुत अच्छ है पेपा अब सिर्फ तुम्हें खजाने का बॉक्स ठूणना है जो इससे खुलेगा लेकिन यह और कोई क्लू नहीं है तुम्हें नक्षे को ठीक से देखना चाहिए देखो पेपा नक्षे में दो सेप के पेड़ भी है यहां एक सेप का पेड़ है और यह रहा दूसरा सेप का पेड़ इसका मतलब खजाना यहां है तो चलो देखते हैं ओ नहीं यहां पर तो कुछ भी नहीं है जरा रुको यहां पर कुछ है वाव खजाना मेरे पास इसकी चाबी है वाव यकीन नहीं होता सोने के सिक्के यह तो बहुत कीमती होंगे उससे भी ज्यादा यह सोने के सिक्के नहीं है यह तो चौकलेट के सिक्के हैं और यहां सब के लिए चौकलेट के सिक्के हैं प्रेट प्रेट जोज को चॉकलेट के सिख्के पसंद है सभी को चॉकलेट के सिख्के पसंद है दादी दादा ये सबसे अच्छे खजाने की खोच थी पैंकेक्स चाय का वक्त है और ममी पिक सबको सप्राइज देने वाली है आज है पैंकेक्स का दिन पैंकेक्स यमी अरेवा मुझे पैंकेक्स बहुत पसंद है सबको पैंकेक्स बहुत पसंद है मैं पैंकेक्स पलटने में बहुत ही माहिर हो ये मुझ पर छोड़ दो पक्काना डाड़ी पिक, पिछली बार पैंकेक जमीन पर गिराने से आम जड़ा चिड़ी हो गए थे मैं चिड़ी चिड़ा नहीं हुआ था, वो तो उस तवे की प्रॉबलम थी मामी, क्या हम भी पैंकेक बनाने में आपके मदद कर सकते हैं? तुम आटा बनाने में मेरी मदद कर सकते हो, पहले में बावल में सूखा आटा डालूँगी, अब मैं अंडा डालूँगी, अब दूब, फिर सब को हिलाऊंगी, मामी, क्या मैं कर सकती हूँ, हाँ, जरूर पैपा, पैपा को ये करने में बहुत मसा आ रहा है, जोज भी उसका साथ दे रहा है, नहीं जोज, ऐसे मत करो, अच्छा, अब बहुत हुआ हिलाना, मैं पैंकेक्स बनाती हूँ, तुम दोनों टेबल पर बैठो, ममी पिग अब पैंकेक को पल्टेंगी, उसे थोड़ा और उपर उछा स सती हो, ममे पिग, जब अपना पैंकेक उछा लोगी ना, तब हमें सिखाना, डाडी पिग, ममी पिग ने जोज, गे पैंकेक के ऊपर थोड़ा सिरप डाला, यम्मी, ये पैंकेक पपा के लिए है, वाह। तुम इसे और उपर उच्छाल सकते हो, मम्य पिग। जब अपना पैनकेक उच्छालोगी तब मुझे दिखाने का चांस तुमें मिलेगा, डाडी पिग। सिरॉप प्लीज। युम्युम्य। युम्य। युम्य। यह पैनकेक ममी पिग के लिए है। हुरे! अब भी उन्हें ज्यादा उच्छा नहीं उच्छाल रही, मम्य पिग। अगला पैनकेक आपका ही है, डाडी पिग। तो अब आप ही करके बताईए। बहुत युम्य। अब सब की नजर मुझ पर हो। एक अच्छा पैनकेक बनाने का राज उसे हवा में उपर उच्छालना होता है। एक, दो, और तिन। पुद्दु डाडी। मैंने कुछ ज्यादा ही उपर उच्छाल दिया। अब क्या करें, यह तो आखरी पैनकेक था। इसे नहीं चलाना बहुत यह असान है। ओफो, डाडी पिग अपने पैनकेक तक नहीं पहुच पा रहा है। अब फिक्र मत करो डाडी पिग, शायद उसे मैं निकाल सकती हूँ। चलो उपर चले बच्चों ममी पिग क्या प्लान बना रही है। तीन के गिंती होने पर हम सब को ऊपर नीचे कूदना है। एक, दो, तीन, कूदो। यह सब कर क्या रहे है। काम हो गया, अब डाडी पिग को उनका पैनकेक मिल गया। डाडी के सिर पर पैनकेक है। आपके पैनकेक पर सिरप डाडी पिग। ठीक है डालू। हुँँँख! एक, दो, और, तीन… ह्म्... यहुमी पैनकेक! पूसर डाडी ओड़डडड में! गर्मी का दिन सूरत चमक रहा है बहुत ज्यादा धूप है कितना प्यारा सुहाना दिन है पेपा और जॉज ने अपने जूते पहने हुए है मिठी के गड़ों में कूदने के लिए मजे मिठी के गड़े बहुत पसंद है अफो दूप इतनी तेज है कि सारे गड़े सूक गए है ममी, टैड़ी, गड़े सारे सूक गए है और हम उन में कूद नहीं सकते कोई बात नहीं पेपा, इतनी दूप है तो तुम अपने स्विमिंग पूल में खेल सकती हो हाँ, स्विमिंग पूल लेकिन पहले तुम्हें अपने स्विमिंग कॉस्च्यूम पहनने होंगी जी ममी पिग पेपा और जॉज ने अपने स्विमिंग कॉस्च्यूम पहन लिये हैं ममी पिग ने भी स्विमिंग कॉस्च्यूम पहन लिया है और डाड़ी पिक नभी सुमिंग कौशिम पहन लिया है बहुत धूप है तुम्हें सानक्रीम की जरूरत पड़ेगी याक बहुत चिपचिपार गंदा है याक हो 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 इसकी क्या जरूरत है है आज हम सब को जरूरत है ओओ ही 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 हो हो चलो चॉर्ज इस पैडलिंग पूल में हम थोड़ी हवा भर देते हैं डाड़ी पिक पैडलिंग पूल में हवा भर रहे है कितना आसान है पैपानी पाइप पकड़ी और मम्मी ने पानी शुरू कर दिया पानी कहा है पैपा और जोर्ज को अपना पैडलिंग पूल बहुत पसंद है आइसक्रीम आइसक्रीम जाए है आइसक्रीम गर्मी के दिनों में मिस्स राबिट आइसक्रीम बेचती है मामी डैरी क्या जौज और मैं आइसक्रीम खा सकते हैं? अच्छा ठीक है वैसे भी अज बहुत ज्यादा गर्मी है क्या मुझे भी आइसक्रीम मिलेगी? सबको आइसक्रीम पसंद है हलो मामी पिक, पेपा और जौज हलो मिस्स राबिट आपको कौन से आइसक्रीम चाहिए? क्या मुझे कौन मिल सकता है प्लीज? हाँ जरूर मिल सकता है पेपा थैंक यू मेरे लिए और डैड़ी पिक के लिए भी वही देना प्लीज और छूटी मिस्टर जॉज को क्या चाहिए? डाइनसार डाइनसार? पदड़ जॉज वो हर चीज के लिए डाइनसार कहता है पर अच्छी बात ये है कि मेरे पास इस डाइनोसौर की आकार में एक कैंडी है, ये लो दाइनिसौर जोर्ज, पिखलने से पहले अपनी आइस कैंडी खतम करो जोर्ज को डाइनसौर की आइस कैंडी इतनी पसंद है कि वो उसे खतम नहीं करना चाहता थैंक्यू मिस्स राविट सब मज़े करो जोज, मुझे लगता है तुम्हें अपनी आइस कैंडी खातं करनी चाहिए पिखलने और जमीन पर गिरने से पहले जोज की डानोसौर आइस कैंडी पिखलकर जमीन पर गिर गई कोई बात नहीं जोज, तुम डाडी के आइस क्रीम में से खा सकते हो, वो बुरा नहीं मानेंगी इतनी ज्यादा गर्मी है कि डाडी पिख सो गए डाडी पिख को गर्मी लग रही है चलो होना ठंदा करने के लिए पर पानी डाते अच्छा इडिया है पैपा क्या हुआ आप गर्मी से पूरे लाल हो गए थे इसलिए हमने आप पर पानी डाला अच्छा थेंक यू पैपा देखो पानी के गड़े चलो जोज जूते पहनो पैपा और जॉज ने अपने जूते पहने हैं पैपा और जॉज को ऐसा गर्मी वाला दून पसंद है पर सबसे ज़्यादा उन्हें गड़ों में उपर नीचे कूदना पसंद है क्लोई का कट पुटली का खेल पैपा और उसका परिवार अंकल पिग, आंटी पिग और कजिन क्लोई से मिलने जा रहे हैं मुझे लगता है अंकल पिग हमेशा की तरह लंच खाने के बाद सो जाएंगे डाडी पिग, आपको अपने भाई के बारे में ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए खास कर बच्चों के सामने पर सही तो है अंकल पिग बहुत ज्यादा खाना खाते हैं और जोर-जोर से खराटे मार कर सो जाते हैं ये ऐसे पेपा, चॉर्ज, मैंने जो कहा वो सब भूल जाओ चीक है डाडी पेपार उसका परिवार अंकल पिग और आंटी पिग के घर पहुँच गए हैं हेलो आंटी पिग, हेलो अंकल पिग, हेलो अंकल पिग, हेलो, हेलो, कैसे है आप, बेलकुल ठेक हो, तुम कैसे हो, अंकल पिग डाडी पिग के भाई है, क्लोई पिग पेपा और जोर्ज की बहन है, हेलो क्लोई, हेलो पेपा, हेलो जोर्ज, मुझे तुमें कुछ दिखाना हमारे लिए रुको यह है मेरा नया कट पितली यानी पिपेट थियाटर मेरे तैडी ने मेरे लिए बनाया है मैंने दो पिपेट्स पहले ही बनाये है इसका नाम है क्लोई हेलो, मैं हूँ क्लोउपेग और यह है मेरे डाडी अंकल पेग हेलो पेपा, मैं हूँ अंकल पिग क्लोई, क्या मैं और जॉज भी पपेट बना सकते हैं? क्लोई पपेट के आँखें पेंट कर रही है मैं मू बनाओ? हाँ, बनाओ मेरा नाम पेपा है जॉज, तुम्हें कौन सा पपेट बनाना है? डाइनिसार क्या, डाइनिसार? जॉज हर चीज के लिए डाइनिसार ही कहता रहता है ठीक है, डराऊना डाइनिसार पपेट बनाते है क्लोई जॉज के लिए डाइनिसार बना रही है इसे नुकीले दाच चाहिए ऐसे, डराऊना डाइनिसार लंच तयार है आ रहे है खाने के बाद हम सब को पपेच्चो दिखाएंगे अंटी पिग में खाने में नूडल्स बनाए है यह नूडल्स तो बहुत ही स्वादिश्ट है अब तक के सबसे बेस्ट नूडल्स तुम दोनों भाई भाई हो यह पता चल रहा है हर चीज में एक जैसे है क्या मतलब है तुमारा हम बिलकुल अलग है पेपा जोर्ज और मैं सबको एक पपेच्चो दिखाने वाले है बहुत अच्छे तयारी हो जाए तो पताना बद मिस्ते है पपेच्चो मज़ा आएगा क्या और्नुर्स खाने के लिए वक्त है क्या मैं भी खा सकता हूँ पपेच्चो शुरू होने वाला है हेलो मेरा नाम है क्लोई और मैं हूँ पेपा एक डाइनसौर दरावना डाइनसौर क्या बात है बहुत अच्छे बच्चो बहुत अच्छे मैं हूँ अंकल पेग हेलो अंकल पेग हेलो पेपा हो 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 यह तो बिल्कुल आप की तरह लग रहा है लग रहा है उन्होंने मेरा पेट बहुत बड़ा बना दिया मुझे मेरा लंच पसंद आया अंकल पेग क्या आप सो जाएंगे और हमेशा की तरह खराटे मारेंगे क्या मतलब है तुम्हारा डाड़ी कहते हैं कि आप हमेशा सोते हैं और जोर से खराटे मारते हैं ऐसे तुम्हारे डाड़ी सही कहते हैं मैं सच मुझ खराटे मारता हूँ डाड़ी पेक आप मों अंकल पेक के बारे में इसा बाते नहीं बोलनी चाहिए थी मुझे नहीं लगता ये दोनों कुछ भी सुन रहे होंगे डादी पेग और अंकल पिग सो गए हैं पाता चल रहे हैं दोनों भाई भाई हैं क्या हुआ यह क्या पपेच्छ अभी तक शुरू नहीं हुआ पेपा और उसका परिवार कैम्पिंग के लिए जा रहे हैं उठे कैम्पिंग बहुत पसंद है हम पाज गए पेपा चॉर्ज ये टेंट मैं छोटा था तब से मेरे पास है डाड़ी आप इन चीजों से टेंट कैसे बनाएंगे शिंता मत करो पेपा मैं कैम्पिंग में एक्सपर्ट हूँ मामे पेग लकडियों पर टेंट लगाओ प्लीज देखा तुमने कितना आसान है क्या ये खोंटे किसे काम के है वेलकुल मैं पेग्स के बारे में तो भूल ही गया पेग्स के साहरे टेंट खड़ा हो गया हो गया ये टेंट थोड़ा छोटा लग रहा है जब मैं छोटा था तो ये बहुत बड़ा था लेकिन आप ये छोटा क्यू लग रहा है जो कि तब आप बच्चे थे और अब आप बड़े हो गए हो डाडी पेक और आपका पेट सबसे बड़ा हो गिया है पेट से याद आया, चलो खाना बनाते हैं आग जलाने के लिए हमें लकडिया जमा करनी होगी यिपी पेपा और जोर्ज केमफायर के लिए लकडिया ठुणने में डाडी पिकी मदद कर रहे हैं जोर्ज, मैं लकडिया उठाऊंगे और तुम इने पकड़ लेना लकडिया इकठा करने में मज़ा रहा है बहुत अच्छे, इतनी काफी है बहुत अच्छा केमफायर है अब जलाते हैं ये रही माचिस हमें माचिस की जरुरत नहीं है डाडी, माचिस के बगएर कैसे जलाओगे मैं पुराने तरीके से आग जलाने वाला हूँ दो लकडियों को एक दूसरे पर घिस कर डाडी पिक केमफायर जलाने के लिए दो लकडियां एक दूसरे पर घिस रही है अब कहा है डाडी थोड़ा सबर करो देखा कितना आसान है अब हम टमाटर का सूप गर्म कर सकते हैं प्रकृति क्या आवाजे सुनाई दे रही हैं ये कैसी आवाज है ये कीडों की चीची आवाज है ये किसकी आवाज थी? वो उल्लू है, देखो, वहाँ पर वाँ और ये कैसी आवाज है? ओ, मुझे समझ नहीं आ रहा ये डारी के पेट की आवाज है मेरे पेट की आवाज प्रकृति की सबजे अच्छी आवाज है इसका मतलब खाने का वक्त हो गया मुझे टमाटर सुब बहुत पसंद है मुझे भी और अब सुनो डाडी पिक की एक और आवाज क्या? चलो बच्चों, टेंट के अंदर अब सोते हैं हम सब इसमें कैसे जा पाएंगे? ये तो बहुत चोटा सा है सब ठीक है, जाओ तो अंदर चलो मामे पिक थोड़ी जगा दो मुझे डाडी, आप इस टेंट के लिए बहुत बड़े हैं कोई बात नहीं, वैसे भी मुझे बाहर सोना अच्छा लगता है गुद नाइट डाडी पिक गुद नाइट डाडी सबको गुद नाइट पमी पिग, पेपार जॉज टेंट में सो रहे हैं और डाडी पिग बाहर सो रहे हैं, तारों के नीचे मुझे कैंपिंग बहुत पसंद है खुली हवा में तारों के नीचे सोना शायद ये आइडिया कुछ खास नहीं था सुबा हो गए है डाडी, टेंक में बहुत अच्छा लगार बहुत मजा आया ओ, डाडी कहा है डाडी पिक चले गए बेचारी डाडी पिक, बारिश की वज़े से उन्हें ठन लग रही होगी अब कहा है वो ये कैसी आवाज है ये तो खराटो की आवाज लग रही है डाडी पिक क्या हुआ डाडी आप ठीक है हाँ, बिल्कुल ठीक हो, मुझे क्या होगा कैम्पिंग में तो मैं एक्सपर्ट हूँ मैं गारी में आकर सो गया पुट्ट डाडी पिक मुझे कैम्पिंग बहुत पसंद है तब म्यूजियम पेपारस का परिवार म्यूजियम जा रहे है डाडी, म्यूजियम क्या होता है ऐसी जगह जिसमें बहुत पुरानी और दिल्छस्प चीजे होती है आप से भी पुरानी हाँ मुझे बहुत बहुत पुरानी बहुत ही पुरानी एक कमरे में राजा और रानी की बहुत सारी चीजे भरी पड़ी है हाँ मुझे राजा रानी का कमरा देखना है वहाँ और राजा रानी का कमरा देखना है नहीं आपको दो बड़े और दो बच्चे. दाइनसार. और एक डाइनसार. पैपा को वो कमरा देखना है जिसमें कई साल पहले हुए राजा और रानियों की चीज़े हैं. वाँ! डाइनसार. पर जॉज को असली डाइनसार देखना है. रोना मत जॉज. इसके बाद हम जाइनसार देखने जाएंगे. पैपा, ये सारे चीज़े कई साल पहले रानि इस्तेमाल करती थी. ये है रानि की खास कुरसी. उसे सिंघासन कहते हैं. बहुत सुन्दर है. ये है रानि की ड्रेस. कितनी प्यारी है. देखो पैपा, ये है रानि का सोने का मुकुट. वाव! बहुत सुन्दर है. मामी, रानि का टीवी कहा है? पैपा, उस समय टीवी नहीं होते थे. टीवी नहीं थी? पर क्या उनके पास कम्प्यूटर थे? नहीं, उस समय कम्प्यूटर भी नहीं थे. वो तिन भर क्या करते थे मामी अगर मैं रानी होती तो जितना चाहूं उतना केक खाती पेपा खुद को रानी समझ रही है यामी क्या आपको कुछ और चाहिए रानी पेपा हाँ और केक प्लीज अभी ला कर देती हूं चलो अभी सब लोग आ रही हूं डैडी डैडी मैं हूं रानी पेपा मुझसे बात करते हैं वक्त आपको जुकना होगा ओ मुझे प्लीज माफ कर दीजी रानी साहिबो और वैसे आप क्या करते हैं? मैं आपका डैडी हूं यह तो बड़ा मज़ेदार काम होगा हाँ बड़ा ही मज़ेदार काम है यह और यह कौन सा कमरा है? यह डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर का कमरा? जोर्च यह डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर डाइनसौर कहा है? वो कही कमरे में ही है मुझे नहीं देख रहा लगता है बहुत ही छोटा डाइनसौर है असल में पेपा वो बहुत ही बड़ा है वाँ यह असली डाइनसौर की हट्डियां है जोर्ज खुद को डैनोसौर समझ रहा है डैनोसौर आ गया बचाओ बचाओ डैनोसौर का कमरा जोर्ज को सबसे ज्यादा पसंद है राजा और रानी का कमरा मुझे सबसे ज्यादा पसंद है और लगता है डैडी पिक पहले ही अपनी पसंद के कमरे में चले गए वो कौन सा कमरा है ममी जिस कमरे में केक्स है डाड़ी पिक को पसंद है म्यूजियम का क्याफे चलो आकर खा लो ओ हा ये सबसे अच्छा कमरा है वाली पैरिट पैपा उसका परिबार ग्रैनी पेग और ग्रैन्पा पेग से मिलने आये हैं ग्रैनी पेग ग्रैन्पा पेग ग्रैनी पेग पाप प्रेग हलो मेरे छोटे बच्चों अंदर आ जाओ हमारे पास एक सप्राइज है वो क्या है हमारे पास है एक नया पेट क्या बता सकते हो वो क्या है डाइनसौर अरे नहीं डाइनसौर नहीं है वो आओ और देखो ग्रैनी पेग और ग्रैन्पापिक के पास एक पैट पैरिट एपा जोज ये है हमारा पैट पैरिट इसका नाम है प्रिटी पॉली प्रिटी पॉली प्रिटी पॉली मैं एक होश्यार पैरिट हूँ मैं एक होश्यार पैरिट हूँ ममी ग्रैनी जो भी कहती है पॉली उसकी नकल क्यों करता है पैरिट ऐसा ही करते हैं चलो दिखाती हूँ हेलो पॉली कितना प्यारा सा पैरिट है कितना प्यारा सा पैरिट है आजाओ सब लोग चाई पीते हैं पैपा जोर्ज आजाओ यहां चॉकलेट केक है अरे ग्राणी पैपा और जोर्ज को चॉकलेट खाना पसंद है लेकिन आज वो वापस जाकर पॉली पैरिट के साथ खेलने की जल्दी में है खतम हो गया तुम बच्चे कितना शोर करते हो ग्राणी क्या हम दोनों जाकर पॉली पैरिट को देख सकते हैं क्या तुमने अपना चॉकलेट केक पूरा खत्म कर लिया फिर तुम जा सकते हो जोर्ज पॉली को कुछ कहो ना जोर्ज थोड़ा जिजख रहा है हेलो हालो पैपा और जोर्ज को पॉली पैरिट के साथ खेलने में सच में मजा रहा है मैं हूँ पैपा पिग मैं हूँ पैपा पिग जोर्ज कुछ बोलो पैपा पॉली पैरिट को कहने के लिए कुछ और सोच रही है मैं एक बातूनी पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ पैपा जोर्ज क्या तुम पॉली के साथ खेल रहे हो जी ग्रानी पॉली सच में एक प्यारा पैरिट है हाँ ग्रानी मैं एक होश्यार पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरट हूँ मैं एक बातूनी पैरट हूँ क्या कहूँ ले को जाव उला अ गौद्ष telescopes किसा से फिलровा हुआ बत्तूनी की नहीं, कि को बातूनी का बातूनी पैरेसा हुआ। को एक बातूनी, हुआ। को एक बत्त्तोनी, को बाता, प्युआ को ऀítक रिले moments जातूनी को एक आ ज्मयचिन हिककप्स पैपा , चॉर्ज , मुम्मी और डैडी नाश्ता कर रहे 좋아하 you यह एक प्यार सा सुहाना दिन है पैपा और जोॉर्ज में खेलने के लिए जाना जाते है मुमी क्या हम खेलने के लिए बाहर जाए ? तुम अपना नाश्टा खतम करके बाहर खेलने जा सकते हो जोर्ज अपना जूस इतनी जल्दी मत पियो जोर्ज ने अपना जूस जल्दी से पी लिया और अब उसको हिच्कियां लग गई है क्या अब हम जा सकते हैं मामी नहीं जॉर्ज को हिच्कियां आ रही है लेकिन जॉर्ज की हिच्कियां बंद हो गए मामी हो गई है लेकिन जॉर्ज को गार्ण में खेलना पसंद है जॉर्ज मैं बॉल फैकने वाली हूँ फिर तुम उसे पकड़ना ठीक है जॉर्ज हिचकियों लेना बन करो जॉर्ज अब तुम बॉल मेरी तरफ फैको मैं उसे पकड़ूंगी जॉर्ज ओ टियर जॉर्ज की हिचकियों से खेल बिगड रहा है जॉर्ज मैं जानती हूँ हिचकिया कैसे चीक करनी है तुम वैसा करो जैसा मैं कहूँ अपने सिर को खुझाओ और पेट को रगड़ो बढ़िया अब तुम्हारी हिचकिया बंदो गई पेपा ने हिचकियों का जो इलाज किया उसने काम नहीं किया जॉर्ज ये तुमने बिल्कुल गलत किया मुझे हिचकिया ठीक करने का अच्छा तरीका आता है पहले एक तांग पर तीन बार उपर नीचे कुदो अब अपना हाथ हिलाओ उपर और नीचे और अपनी जीब बाहर निकालो और अब अपनी आखे बंद करो और तेजी से घूमो सिर्फ तीन बार पैबा के नए इलाज ने भी काम नहीं किया जॉर्ज को अभी भी हिचकिया आ रही है मैं जानती हूँ हिचकियों का इलाज विमार पिगी को एक शोक दिया जाना हूँ जो जोज मैं तुम्हें दराने वाली हूँ लेकिन तुम्हें यादired न,, ये सिर्फ एक खेल है और इस से तुम्हारी हिचकिया बंद हो जाएंगी याद रखना, यह सिर्फ डराने का खेल है पैपा, तुम्हें जॉज की साथ ऐसे नहीं खेलना चाहिए, यह बहुत छोटा है माप करना ममी, मैं जॉज की हिच्किया रोकने के कोशिश कर रही थी जॉज की हिच्किया बंद हो गई डेड़ी पेक जूज के दो गिलास लेकर आते है जॉज, इस तरह पीओगे तो फिर से हिच्किया लग जाएंगे मैं उतनी छोटी नहीं हो जितना जॉज, मैं अपना जूज बहुत जल्दी पी सकती हूँ फचा-फीं mayor मैं जॉज, मैं इस लेका सबकिए ट्रफ़्स ममी पिग का बर्थडे आज ममी पिग का बर्थडे है डादी पिग ने ममी पिग के लिए ब्रेकफस्ट बनाया है हैपी बर्थडे ममी पिग पेपा और जॉर्ज ने ममी पिग के लिए बर्थडे कार्ट बनाया है हैपी बर्थडे ममी अहो, यह कितना प्यारा बर्दे सप्राइज है और भी बहुत सारे सप्राइजेस मिलेंगे अपने बर्दे के ब्रिक्फस्ट का मज़ा ले लो, आराम सिखाओ यम्म्म, यम्मी शुर्दी करो, हमें बाकि सारी तयारी करनी है डाड़ी पिग ने ममी पिग के लिए बर्दे केक बनाया है अब हमें सिर्फ कैंडल्स लगाने है एक, दो, मैं आ रही हूँ ममी पिग ने अपना बर्दे ब्रिक्फस्ट खतम कर लिया ममी आ रही है ओ नहीं, हम अभी तयार नहीं है कौन है? मैं हूँ ममी, क्या मैं अंदर आओं? नहीं, नहीं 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 रहा है क्या? नहीं, कुछ भी तो नहीं लेकिन तुम अंदर नहीं आ सकती अच्छा ममे पिग, तुम आराम से हॉल में जाकर बैठ क्यों नहीं जाती? यह यह अच्छा है वैसे भी तुमारा बर्डेइ है ठीक है पेपा, मुझे पता है, सोफा कहां रखा है यह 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 अच्छा सा मैगजीन तेंक यू पेपा और प्यारा सा म्यूजिक सुनो तेंक यू पेपा हाहा- हमें उतनी कैंडल्स जाहिए जितनी मम्य की उомर है एक, दो, तीन ओ नहीं हमारे पस अतनी कैंडल्स नहीं है त्यादी मम्य कितने साल की है मैं तुम्हारे कान में बताता हूं वाओ, बहुत बड़ी है मुझे लगता है तीन केंडल्स काफी हो जाएंगी ममी पिक का बर्थ जेक तयार है हुरेइः हमें और कुछ ने बस अब हॉल की सजावट करनी है हेलो मामी ओ आगे तुम लोग मैं थोड़ी बोर हो रही थी मामी क्या आप गार्डन में एक वाक लेना चाहेंगी हम आपको जल्दी बूला लेंगी ठीक है मैं तो भूली गई थी की बर्दे पर कितना काम करना पड़ता है डाड़ी पिक पकर ऑर जौर्ज हॉल को सजा रही है दादा और दादी पिक ममी पिक का बर्थ डे मनाने आए हैं हैपी बर्थ डे मम्मी पिग क्या तुम अंदर नहीं आ रही ओ मैं अभी अंदर नहीं आ सकती जारी पेपा और जॉर्ज मेरे बर्दे के लिए कुछ सीक्रेट कर रहे है ओ अच्छी बात है बाद में मिलते हैं बाई ममी क्या आप अंदर आना चाहोगी हाँ बिल्कुल आओंगी आखे बंद करो अपनी आखे बंद ही रखो ममी एफ दू तीन अपनी आखे खोलो हापी बर्थ दे मामी पेले कितना प्यारा सप्राइज है ये चलो अब कैंडल्स बुजाओ और विश मांगो ममी ममी अपना गिफ्ट खोलो कैस करो इसमें क्या है मुझे नहीं पता तो खोलो और देखो ये तो बहुत ही खुपसूर अड्रेस है आप खुपसूरत हो ममी अब इससे पहन कर किसी अच्छी जगा पर जाना चाहिए ये क्या है दो टिकेट्स आज रात के फिल्म के चलो चलें तांक यू ममी पिक को फिल्म देखना पसंद है मैं और दादी पेग बच्चों को घर पर समहल लेंगे कितना अच्छा बोदे है लगता है मैं दुनिया के सबसे लखी ममी हूँ और खुपसूरत भी पेपा और जॉर्ज अपना फेवरिट खाना खा रही है नूडिल्ज कितना शोर मचा रहे हूँ खतब हुआ अब हमें थोड़ी शांती मिलेगी यह क्या है यह दाथ है यह कहां से आया पेपा तुम्हें जाकर आइने में देखना चाहिए यह तो मेरा दाथ है यह कैसे गिर गया फिक्र मत करो पेपा यह दूद का दाथ है वो तो गिरते ही है नया दाथ आ जाएगा ना ममी हाँ जरूर आएगा पेपा इसका यह मतलब है कि आज टूद फेरी तुमसे मिलने आएगी टूद फेरी? हाँ टूद फेरी अगर तुम अपना दाथ तक यह के नीचे रखोगी तो टूद फेरी आएगी टूद फेरी तुम्हारा दाथ लेकर जाएगी और उसकी जगह वो एक चमचमाता सिक्का रखेगी जब मैं बड़ी होंगी मैं टूद फेरी बनूँगी और जब तुम बड़े हो जाओगी तो तुम क्या बनोगे जॉर्ज? ताइनसोर एक ताइनसोर? जल्डी करो जोज, सोने का वक्त है, नहीं तो हम टूद फेरी को नहीं देख पाएंगे सोने से पहले पेपा और जोज अपने दांत ब्रश करते हैं पेपा तुम क्या कर रही हो? मैं अपना दांत प्रश कर रही हूँ ताकि टूद फेरी के लिए वो अच्छ और साफ हो पेपा जल्ड से जल्ड सोना चाहती है पेपा अपना टूटा हुआ दांत तक्ये के नीचे रखती है टूद फेरी के लिए गुद नाइट पेपा और जॉर्ज गुद नाइट मामी गुद नाइट डाड़ी गुद नाइट प्यारे बच्छो जोर्ज मैं तो सूँगी नहीं चलो हम दोनों पूरी राद जाकते हैं और टूद फेरी से मिलते हैं यह टूद फेरी कब आएगी टूद फेरी को आने में काफी देरी हो रही है कहां है वो टूद फेरी वो आवाज कैसी थी क्या वो टूद फेरी है जोर्ज क्या तुमने कुछ सुना ओ जोर्ज ओ यह वाज तो जोर्ज के खराटों की है वो इतना ठका हुआ था कि सो गया जोर्ज रात को बहुत देर तक जग नहीं सकता पर मैं जग सकती हूँ मैं जाकते रहूंगी और टूद फेरी को देखूंगी मैं नहीं सोने वाली हूँ आखिरकार टूद फेरी आ ही गई लेकिन पेपा सुई हुई है हला पेपा, क्या तुमारे दाथ के बदले में तुमें ये सिखा चाहिए कितना अच्छा और साफ दाथ है तेंक यू पेपा, गुद नैट पेपा, जोज, अच्छाओ, सुबा हो गई क्या, मैं सुई नहीं थी क्या टूद फेरी आई थी नहीं आई चलो तक ये के नीचे देखते है देखो पेपा, टूद फेरी आई थी और उसने तुमारे लिए गोल्ड कोईन रखा तुम सो गई थी है ना हाँ, शायद मैं थोड़ी देर के लिए सो गई थी लेकिन अगली बार में जगी रहोंगी और टूद फेरी से ज़रूर मिलोंगी पेपा और जॉज शॉपिंग के लिए जा रहे हैं पेपा और जॉज को शॉपिंग पसंद है जॉज को ट्रॉली में बैठना बहुत पसंद है और पेपा को भी दाड़ी क्या मैं भी इस ट्रॉली में बैठ सकती हूँ तुम इस ट्रॉली के लिए बहुती बड़ी हो पर तुम शॉपिंग में मदद कर सकती हो अरी वाह देखो हमारी लिस्ट में चार चीज़े हैं टमाटर, नूडल्स, प्यास और फल मैं सब ढून लोंगी इस तरफ पेपा और जॉज को शॉपिंग बहुत पसंद है पेपा, पहले हमें टमाटर लेने हैं मुझे देख गए, मुझे देख गए ये देखो टमाटर ममी शाबाश पेपा एक, तो, तीन, चार अब उन्हें ट्रॉली में डालो मुझे टमाटर मिल गए शाबाश पेपा टमाटर, लिस्ट की एक चीज मिल गई है अब लिस्ट में दूसरी चीज क्या है नूडल्स, डूडल्स सही कहा जोज, लेकिन उसे नूडल्स कहते हैं डूडल्स नूडल्स पेपा और जोज का पसंदीदा खाना है अब ये नूडल्स कहाँ पर मिलेंगे मुझे दिख गए, इस तरफ नूडल्स देखो ममी, ये रहे नूडल्स शाबाश पेपा अब चलो, जल्दी से ने ट्रॉणी में डालो जी कह, ममी टूडल्स जोज इसे कहते हैं नूडल्स तूडल्स अब लिस्ट में आगे क्या है पेपा चिप्स चिप्स तो लिस्ट में नहीं है हमारे घर में बहुत सारे चिप्स हैं पेपा जरा याद करो मुझे नहीं याद आहा रहा डाडि किया तुम्हें का याद है जोज भी कि दॉनो धाइनिसार जोज। यहाँ पर धाइनिसार नहीं मिन्लता पॉड्दू नहीं जोज। लिस्ट पर अगली चीज है प्याज प्याज अभी याद आया मामी ये रहे शाबाश एक दो तीन चार प्याज शाबाश अपने लिस्ट की लगभग सारी चीजे मिल गई लिस्ट की बस एक ही चीज बची है पौधा क्या ये लिस्ट में है नहीं नहीं जॉर्ज लिस्ट पर आखरी चीज फल है कोई बात नहीं जॉर्ज तुम फल चुन सकते हो फल कहां है वह अपर वहाँ सेब हैं केले हैं, संत्रे हैं और एक बहुत बड़ा तर्बूज भी कौन से फल ने हैं जॉर्ज सेब संत्रे केले तर्बूज इस काउंटर पर सारी चीजों के पैसे चुकते करते हैं टमाटर नूडल प्यास तर्बूज चॉकलेट केक चॉकलेट केक? चॉकलेट केक? चॉकलेट केक? क्या ये लिस्ट में है? पैपा, क्या तुमने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा? नहीं ममी जॉज क्या तुमने चॉकलेट केक ट्रॉली में रखा? नहीं मैंने भी तो नहीं रखा फिर किसने रखा मुझे लगा पुटिंग के लिए अच्छा होगा डाड़ी पेग शरारती डाड़ी सॉरी लेकिन यह कितना यमी लग रहा है ना यमी तो लग रहा है ओ हम मान लेते हैं कि वो लिस्ट में था चौक रखाइग हुराइग कर दो